हलो एंड नमस्कार तो आपका स्वागत है इस नई नवेली ताजी अन बॉक्सिंग में तो यह है क्या आई वी वॉक्स की तरफ से नॉन स्टिक को क्वेर अपमेकर मतलब मैंने सोचा था इडली बनाएंगे तो उस हिसाब से मैंने इस चीज को बाई किया है तुम जल्दी से परेंगे और देखेंगे कि आपको मिलता क्या-क्या है इसमें आप एक चीज नोटिस करोगे कि नॉर्मल फ्लिपकार्ट की पैकेजिंग नहीं है आपको कहीं पर ऐसा कुछ दिखता नहीं है सिर्फ लिपकार्ट यहां पर देखता है है ना कि काफी डिफ्रेंट से चीज ल पर यहां कुछ बुड़न चीज भी है मुझे नहीं अब तसका यूज कैसे करेंगे लेकि जल्दी से मैं इसको फार के देखते हैं कि हाँ क्या है कैसा है यह इसको धोने के लिए शायद इसका रोल पता नहीं यह कैप है यह यहां लगेगा इसको स्क्रू होगा गहीं पर अच्छा इसके अंदर यह स्क्रू मैं सोचूं इसको स्क्रू कहां पर तो यह पहले से आपको निकाल लिए इसको और फिर इसको यहां जैसे लगा सकते हैं ठीक है तो इसका ड़कन हो गया यह आपका अपम मेकर मुझे बनानी यह से इडली कि मेरे खाल से यह इसमें आप दो लगाई है तेल लगाई है और ऐसे से करके तो यह अलुमिनियूम का है मुझे लगा था कि नीचे यह बराबर होगा ना बराबर हीट जाएगी लेकिन नहीं यह 3D शेप में आप देखिए तो डिफिर्ट है लेकिन आप ईससे सिफ चूला यूज कर सकते हैं इनक्षन पर शि महीं कर सकते हैं एक उने करता हैं थिक भी काफी छोटा फुर किसे ए टार बेले yankowanads कैसे है एक और चीज़ देख लेते हैं जो यह इसका बॉक्स था ना तो इस पर कुछ लिखा है स्टेनलस स्टील लिड नीचे तो अलुमिनियम है लेकिन यह चीज स्टेनलस स्टील की है और यह था आपके सामने प्रोडक्ट हम बागी जब इसका उच बनाएंगे तब देखेंगे इस चीज़ का यूशाय इसको धोने के लिए साफ करने के लिए यह दकन और यह क्या है पत खूल भीया तो इसमें लिखा है कि आप क्या करें क्या नहीं करें तो आप इस इंस्ट्रक्शन को भी देख सकते हैं कि इस्तिमाल के बाद सावन्स चाहिए साप रखने के लिए स्पञ्ज और नाइलॉन की गरम चासनी को प्योग करें बीक सकते हैं आपको यह दिज मिलती ह यह काफी लाइट वेट है डिकन स्टेनल स्टील का है इसका परपर्ज पाता नहीं गलती से तो नल दिया है पता नहीं तो ठीक फिर निलते है नेक्स टाइम नहीं कर प्रड़क के साथ नहीं इन बॉक्सिंग के साथ यह गूमो कहता है इसमें अभी ओके सियो दैन बाइब